तुसी वेख रहे हो आजदा मुदा मैंहा तोड़े नाल हरकीरत से इंगालुआ लिया सारे दर्शकानों प्यार आते अदब सहत सत्स्रियकाल न्यू यॉयॉक इस्टिन टाइमिंग दी गल करिये ता एस टाइम साड़े नो थे हो रहे ने थे उते ही अगर असी वेस्ट कोस च इस वीक उने दे वेचे इस प्रोग्राम नो वेख रहे हो ए मंच असी त्यार किता होया है कई सारे एहम मसलियां दे और जब असी उना मसलियां दी गल कर दें ते कहीं सारे विशे जेड़े ने वो कई वकवक प्लाटफोर्मां दे उते तुसी सोचल मिडिया दे या फिर जोना सारे विशे दे उते किनी कुछ सचाई है गी है और जेड़ी खबरा तुसी पढ़ दे ओ या फिर जेड़ी खबरा तुसी सोचल मिडिया दे वेख दे ओ कि वाके ही ओ खबर जो दसी जा रही है ओ है कि नहीं एक वड़ा सवाल बढ़ दा आज जिड़ा विशा मैं ले लेही बहुत ही दुख दी कड़ी लंबे समय अगर मैं गल करा 1984 तो लाके होन तक पावे ओ साका नीला तारा दा ओपरेशन होए पावे पंजाब दे विच चूठे मुकाबले होन पावे 1984 सिख जैनोसाइड होए ता कई सारी तशद्दा साड़े कौम दे विच मौजूद उ जान उन च्छावर कर देता उना शहीदा ने दिती लंबे समय तो असी एजरूर कहने है कि एदे विच उदा हात सिगा एदा हात सिगा पर हजे तक कोई वी एक अजही और्गनाइजेशन सामने नहीं आई जिने वाके क्या हुए कि नहीं असी तो अडेली खड़े या और कर जान के दिखावांगी खेर ऐसा गल्ला गल्ला रहा गई पर ग्राउंड लेवल ते होते हैं कोई कम अगर मैं कमा बिल्कुल कमाँगा हज तक नहीं होया आसी उना शहीदानों याद कर देंगा कल जी मैं ऐसी प्रोग्राम किता सिगा आसी सिग सिक्स सोल्जर्स न याद कित अपनी विचा अरदारा दे उते हैं अपनी जान दे देती है हुन असी तो अड़े हात दे विच एक कौम दी चाबी देके जा रहे हैं परकि अज दी इस जनरेशन दे विच कौम दे जथेदार कहौन वले या फिर कौम दी अगवाई करन वले कहीं सारे और्गनाइजेशन्स दे विच पैरोकार ने जो केंदे ने कोई भी समस्य है असी कौम दे जथेदार हां उन्होंनों सेटिफिकेट किना ने दिता है पर SGPC दी अगर मैं गल करां DSGMC दी गल करां सनू ते वाकि उन्होंना तो कोई आस नहीं है कि एक आउम दी वाकिए अगवाई कर रहे ने 2015 दे विच जद गुरु गरंद सहाजी दी बेद भी हुंदी है ता साढे मंदे विच रोश पैदा हुंदा असी कहने है कि साढे गुरु नूं ही इन्हा ने इस तरीके नाल भेद भी की थी जिस गुरु नूं असी अपने मंदे विच वसाया हुए उन्हों सडक दे उते उन्हों था था दे उते अज पूरे तरीके नाल खतम कर दिता ए गल सानू बरदाश नहीं हुई और नहीं होवेगी आस किसे तो नहीं है और नहीं है आस लावांगे सोशल मेडिया दे उते इंटरनेट दे उते कोई भी अपने आपने कहने दा कि हैसी यह काम कर रहे हैं तो आड़ी जवाब लैन दी लीगल राइट ने क्योंकि जिनना हिस्सा तुसी काम दे विच प्रोग्रेसिव होन नहीं पाया है उस तो जादा हिस्सा जो शहीद होए ने उन्हा ने पाया है कि यह सी होना तो कोई सबक सिखे आज जेला दे वेचे जेडे कि मैं किना दे करके अज जेल दे विच बंदा ए ओ कौम है जिनना दिले में अगवाई किती सी की जिनना दिले में लडाई लड़ी सी की वो अज की में महसूस करते होने सरबत खालसा 2015 दे विच होन दा है कई सारे मते उदे विच पास होन दे ने जिड़ा सब तो वड़ा साठी कौम दे रही अगर मैं ग्राउंड लेवल ते कम करा इस तो वड़ी गल नहीं हो सकती असी उन्हों कोज दे रही है अन्हे आए किता उन्हें किता इस ओल ओवर एही गला हो रही है ने पर असी करकी रही है जिड़ा योगदान की है अज ओ गल जस पंजाबी ते होएगी कई सारे वड़े खुला से होनेगे जी हाँ अज मैं गल करांगा जथेदार जक्तार सिंग हवारा होरा दी रहाई जथेदार जक्तार सिंग हवारा होरा दी अकाल तक सहिब दा जथेदार नुक्त किता जान दा तरंतारन चम्बेदी तरती दे उते ऐलान होंदा और इस अलान दे विच कई सारे वड़े ऐलान होंदे ने पर मसला अज इत्थे ऐ बन दा कि कदो होवे की जथेदार जक्तार सिंग हवारा होरा दी रिहाई चम्बेदी तरती दे जद अकाल तक सहिब द जथेदार जक्तार सिंग हवारा होरा नुक्त बनाया गया सिगा ऐ ओही सिंग ने जो की सड़े लई अज जेल दे विच बंद ने सो कॉल कही सारी और्गनाईजेशन कह रही है हन कि असी एना दी रहाई देले कम कर रहे हैं असी एना दी फैमिली दा भी देख बाल कर रहे हैं अज सारे खुलासे होनगे कि वाकिया कम हो भी रहा है कि नहीं उस जथेदार नू केड़ी मुश्किलाना सामना करना पैरे है ओ जथेदार जो की कौम दी अगवाई करना चाउंद है लेकिन ओदे मंदे वेज़ की है सवाल वड़ा थे हैं बढ़द है कोन नहीं चाउंदा कि जथेदार जक्तार सिंग हवारा दी रहाई होए केडिया कानूनी अर्चना जथेदार जक्तार सिंग हवारा दी रहाई नू लाके सामने आ रही हैं क्यों नहीं पंजाब सरकार अनू सी दे रही पंजाब ट्रास्वर कराउन दे लई क्यों आज भी जथेदार जक्तार सिंग हवारा तिहार जेल दे विच बंद ने अगर अजादी देंदा है ता अधे किस लिहाज लाल अजादी देंदा है ऐसारी गल्ला सी करांगे वेख देया एव विडियो और उस तो बाद भी लगातार असी जत्यदार जक्तार सिंग हवारा उना दे होते उना दी रहाई नहीं उलाके कई सारे खुलासे अज करने ने औ उवी करने के सरफ सेमती दिनाल 2015 दे विच जत्यदार जक्तार सिंग हवारा हो रहा नू अकाल दक साहिदा जत्यदार न्युक्त किता जान्द है और कौम दे विच एक खुशी दी लायर दोड़ दिये कि ठीक है हुन सानू एक जत्यदार मिले जो कि साड़ी कौम दिया कवा दे मंदे विच की गलना हन जत्यदार जक्तार सिंग हवारा केड़ी बिमारियां दिनाल जंग लड़ रहे हन जत्यदार जक्तार सिंग हवारा दा पंजाब चे ट्रांसवर क्यों नहीं हो रहा जत्यदार जक्तार सिंग हवारा ने की वड़े खुलासे कीते और किनू कीते औ और किनू अपनी आप बीती सुनाई जत्यदार जक्तार सिंग हवारा क्यों परिशान ने जत्यदार अग जक्तार सिंग हवारा कौमनू की अपील करना चाऊंदे ने अगर मैं 2015 सर्बत खालसा चले जामा वो खुशी दी लहर सीगी कि मिल गया सानू कौम दा जत्यदार मैं अगर तो अनू याद नहीं आ रहे हैं तो मैं तो अड़ी यादां जेड़ी हैं कि एक वरी ताजा करना उस तो बाद मैं लगातार इस मुद्दे दे उत्ते कई सारे सवाल करांगा और कई सारे वटे खुलासे भी करांगा सो ऐसीगी दो हजार पंद्रा दियों तस्वीरा मैं तो नूँ याद करवाई हैं चत्थिदार जक्तार सिंग हवारा दिजद गल आउं दिया ऐ जमीनी पद्दर ते ऐसे महाल फिलाल दा मसला है जिनने मसले साठी कौम दे बिच हो गए उननू असी पूलता नहीं सकते पर असी अगवाई के में कर सकते हैं और के में असी लंबे समय तो चल रही साठी रिकोग्निशन दी गल freedom of speech दी गल जिडी गल अपा लंबे समय दो कर दे हो आ रहे हैं वो अगवाई होएगी कि में अर्चना कोन पा रहे है कोन नहीं चौंदा की अगवाई वाकई होए सानू पता है कि ना सानू उमीद है गी है पंजाब सरकार तो क्यों ना सानू उमीद है गी है बादल परिवारतों ना सानू उमीद है की है कालतक साहिब दे जिडी यां हुर और्गनाईजेशंज विश्वदे वीच भी कम कर रही है क्योंकि अज जुरूर कहना पवेगा इस गल नू क्योंकि खुद आप कोई उनादा साथी जड़ा है गए कानूनी सलाकार जड़ा उनादा है गए वो खुद आप बड़े खुलासे करेगा कि कौन उनादी आर दे विच लुका तो कौम तो डोनेशन ले रहे है लेकिन जत्यदार जकतार सिंग हवारा अलान कर दे की ने और कौम दे विच्छ सुनेहा जानदा की है इना दे उते लवांगे जवाब इस ब्रेक्तों उस पार अज सवाल एही पुछा जा रहा है कदो होवेगी जत्यदार जकतार सिंग हवारा होरा दी रहाई जंग लड़ रहे ने और की कुछ परशानिया जत्यदार जकतार सिंग हवारा होरा दे केस नू लाएके आ रही है हन उना दो तैसी इस तमाम पेश को श्नूजारी रखांगे महमूद पराचा साडनल इंडिया तो जुड़ चुके ने महमूद जी वी वेल्खम यूओन अजदा मुद्दा सब्सक्राइब करें तो महमूद तुसी कद इस केस दिनाल जुड़े एंड कर तो तुसी जथेदार जकतार सिंग हवारा हो रहा दी इस कानूनी या कानूनी अर्चना जड़ी आ रही है हन उदी पेशकिश कर रहे हैं जाय समय एक तो यह है और जो एक बुनियादी कमी आ रही है वो सिर्फ यह है कि एक जो भारत भारत के समिधान के तहत जो एक नागरिक को और दूसरे भी किसी व्यक्ति को जो फैसिलिटीज अवेलेबल है वो जत्यदार हवारा साहब के साथ अवेलेबल नहीं है को अवेलेबल नहीं है यह हमें सबसे बड़ी तकलीफ और दिक्कत आ रही है मुकदमा लिया था जत्यदार साथ का वेलेबल बनाता तो सबसे पहले मुझे यह बताया गया था करीब उनके उपर 73 केसिस हैं फिर हमने पूरा उसके ध्यान लगा के सारा रिसरच किया और उसको एक एक करके केस को सोट आउट किया तो पताये लगा कि एक्चुली उनके खिलाफ जो है स्टीम से चार केसिस उसके तुरंद बाद जब हमने परवी शुरू की उसकी पंजाब में भी जाके तुर्जाना भी जाके और दिल्ली में भी तो उसके फॉरण बाद ही यह बाकी तीनों केसिस भी खतम हो गए थे क्योंकि जो prosecution agencies हैं वो जान बूच के यह केसिस को भी देर कर रही थी और बगएर किसी सबूत हुए क्योंकि कोई भी गवान नहीं था और अबूत पुलिस के पास भी किस एक के बाद एक के बाद एक करके मगर अब जो सबसे बड़ी परिशानी है कि इस केस में जो एक आखरी केस उनके उपर है जिसमें हाई कोटें उन्हें उमर कैद की सजा दे रखी है इसमें भी उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं हमने वो जज्जमेंट पड़ी बगर क्योंकि सजा हुई वी है और अब सुप्रीम कोट में अपील पेंडी तो इस वज़ा से वो आज 24 साल के करीब हो गये है 24 साल से भी ज्यादा होगा है वो जेल में है तो यह भारत के समयधान के तहत और जो कानून एप्लिकेबल है उसके इससाब से यह बहुत ज्याद्टी की बात है और हमारा सबसे बड़ा अग्रीमेंट यह ही है कि हम कोई कंसेशन किसी से नहीं मांग रहे हैं हम कोई रियाय है या रहें की दर्खास नहीं करना है हम सीधी सीधी बात यह कह रहें के साथ जो कानून में ट्रीटमेंट होनी चाहिए और अगर कानून के हिससाथ सब्सक्राइब तो वह बहुत से बाहर होते हैं जारी जो परिशानी है या जो हमारी स्थिती है वो इस इस तरह की करना चाहूंगे मैं वही आपसे कह रहा हूँ ना कि अगर उमर कैद करने की वज़ा यही है कि उनके खिलाब कोई भी सबस्टांटिफ प्रूफ नहीं है इस केस में और अब 24 साल हो गए आम तोर पे जो भारत सरकार का और देश के विविन राज्यों का जो कानून है नॉर्मली वो 14 साल की उमर कैद मानी जाए विद्धार सहाब को 24 साल से भी ज़्यादा उपर हो जी तो अगर देखा जाए यह जो एक ट्रीटमेंट है यह एक आम नागरिक से से ज्यादा जो उनके साथ कानून से बाहर जा को उससे बाहर जा जया रहे है वो ही हमारी अलग अलग फोरॉम पर जो संटिवर् commence को इस हम यह बात उठाते है वकील सब केस उन्हादा पंजाब दे विच है रख्या और उन्हों तिहार जेल दे विच गया है कई वार अपील कर चुके है कि उन्हादा पंजाब चे ट्रांसफर करो तो अनू की लगड़ा है कि अर्चना किते आ रही हैं कि ए देवेच निगेली अगर देखी जाए तैं प हमारे देश को कमजोर करने काम नियंतर रूट से कर रही है तो। यह वही टाक्ते है जो कि जल के अंदर रखके देश को भी कमजोर कर रहे हैं। क्योंकि जत्यदार साहब से इंस्पिरेशन लेने वाले करोडों लोग है पुरी दुनिया में और भारत के अंदर और जब उन्हें जत्यदार बनाया भी गया था पूरा उसमें लाखों लोग आये तो इस प्रकार से उनको जो जान बूच के तंग किया जा रहा है उसकी दी जाती है आपने बहुत अच्छा एक्जामपल दिया के जो यह केस है वह पंजाब का केस है लिली की तिहार जेल में उन्हें बिल्कुल गहर कानूनी तोर पर रखा हुआ है तो एक तरीके के साथ उनके साथ धक्का ही हो रहा है मतलब जिस तरीके का यह ताना शाही चल र जिकायत है वो यह तो पंजाब के जेल में उन्हें लोध याना की जेल में होना चाही करें तो वह असली आ週 प्यों इस बदक ना शाई प्जुन लेकिन उसकी घं़्झेंवगे कानून कृट ऑफ है और तिहाड जेल में भी जो उनके साथ स्थिती है उनकी मेडिकल तोर पे उनके मेडिकल का भी किसी तरीके से ध्यान दिखा जा रहा रहा मल्टिपल उनको परिशानिया है जो एक तो टॉर्चर की वज़े से भी उनके कही ऑपरेशन होने है पैरों का भी दूसरा जो उनको प्राइब लेकिन कमता गांव लोग और टॉर्चर किया गया था तूस्टरी में वह उसकी मी ट्रीपे ऑपरेशन ओफ उनकी की तक्रीक में तकलीफ और उनकी जो इस बाक की स्पाइन में भी ब्लोंत प्रॉब्लम है लेकिन उसका उनने किसी भी तरीके से कोई मेडिकल क्री दो पर यह भी बहुती शरम की बात है और ये सब चीजें जो हो रही है ये समिधान की सब्च की चारहे हैं ते नुरूच सब्सक्राइब करा ढिकना नहीं और ये भी हैं और शरम की बondölड बएक वकील साब टेक्निकली वेख्या जाता है, चोवी साल उन्हों पूरे हो चुके ने, उमर कैदी सजा दे लिहाज नाल, वो अपनी सजा भी जिडिये खतम कर चुके ने, और तशददा करकर के उन्हों जेल दे बेच रख्या जा रहे है, जट तो अड़ी मुलाकाद हुंदी है कौम उन्हों लेके अपना की दर्द रख देने, वो भी जारंदी ऐसी कोशिश करांगे, फलालक ब्रेक लिया थे रुक रहे है, महमूद पराचा, लॉयर आफ जटेदार जक्तार सिंग हवारा, साड़ेना लगातार जारी रहेंगे, मिलते हैं अब एक तो बात. जटेदार जक्तार सिंग हवारा होरा दे वकील, महमूद पराचा होरा दे कोल, और जारंदी कुशिश कर दे हैं, कि जट उन्हादी मुलाकात होंदी है, ताँ की कुछ उन्हादे वलों, यानि कि जटेदार जक्तार सिंग हवारा होरा वलों, गल कही जान दी है, या फिर अ आखरी मुलाकात में उसे और बाकी सबी मुलाकातों की तरह एक तो एक सचे और पके शिंग की तरह ना वो कभी अपनी कोई तक्लीव और दुख की बात वह कभी नहीं बताते नहीं सो तो उनकी शक ल से देखके या जो दर्ट करिभार हो रहा होता है पीट में या पैर में या सर में आखों में तो उससे नजर आता है तो जब उन से कुरेद कुरेद के मैं पूछता हूं तभी वह बताते हैं कि यह तक्रीप है उनको फीजिकल प्रॉब्लम है बाकी वह हमेशा अच्छी है बहुत मुस्कुराट के साथ मिलते हैं और उनका बिल्कुल भी कोई ऐसा नहीं लगता कि यह वह वेखती है कि जो 24 साल से जेल में बंद है उनको देखके यह नहीं लगेगा किसी को लेकिन यह उनकी बहादुरी और यह उनकी जो शक्सियत है उसका नतीजा है वह हमेशा मुस्कुरात के बारे में इसके बात करते हैं अगर केस से हटके कोई बात होती है हमारी तो वो पंजाब के यह वो चिनतित रहते हैं वो और जो ड्रग्स की प्राब्लम में अभी हो रही है नौजवानों के उसमें बहुत वो चिंतित रहते हैं और उसमें मैसेज भी बहुत बार बेजते हैं और जो एसी कम्यूनिटी के साथ जो शडूल कास कम्यूनिटी के साथ भी पंजाब में जो तकलीफें उनको आती हैं और जो ज्यातियां होती हैं उनके साथ उसके लिए भी दुनिया में मुझे लगता है कि उनकी जितनी इज़त है, वो मैंने किसी और लीडर की नहीं देखी है, मगर यह बहुत ही दुख की बात है कि जैसे हमारे भारत में तो खास तोर पे जो भी जितनी भी minority communities है, खुद हमारी Muslim community भी है, उसके जो so-called leaders हम लोगों के सब के खड़े हैं साथ, वो अच्छे लोग हैं या ऐसे community के जो leaders हैं जो खुर्बानी देने का जद्यवा रखते हैं या जिनकी बे मिसाल खुर्बानिया हैं या जो पाकिश सभी लोगों से बहुत जवाँ उपर हैं, उनको किसी भी तरीके से वो रूक के रखते हैं, उनके नाम पे तो बहुत लोग बहुत सारे फाइदे भी उठाते हैं उनके बारे में बोलके उनकी तकलीफ है बेयान करके हाला कि उनका कोई प्रेम इन से नहीं होगा मगर ये सारी minority communities जो इंडिया की बहुत वटा खुलासा किता है तुसी क्या कि उन्हादा ना यूज करके कई सारे लोग कई सारी organizations जिड़ा है गया है उन्हादे ना नो वर्थ के लोका नो गुम्रा कर रहे ने कौम नो गुम्रा कर रहे ने पलकी ये एक जब तक ये कौम की भी एक तरह से घल्ती में मानूंगा कि जब वो इतना प्यार करते हैं सब तो उनको भी आगे बढ़के इस बात का पता लगाने पर भी समय लगाना चाहिए कि कौन लोग सचे हैं जो हवारा साब को दिल से चाहते हैं और खास तोर पर जो भ हैं तो जो सिक्षपंत के मानने वाले लोग हैं और खास साब के दूसरे भी जो मानने वाले लोग हैं उनको सबसे पहला काम ये करना चाहिए कि उनके बारे में पता खुद स्वेम अपनी जानिकारी से करना चाहिए आज तो टेक्नालिजी का दोर है तो किसी की भी जूटी बातों में नहीं आना चाहिए वो एक लीडर है और उनको बाहर होना चाहिए था अगर ये सारे लीडर ठीक से उनके लिए काम करते सिर्फ जो आज सामने रहके जो बहुत बड़े बड़ी जगा जाके स्पीचिज भी देते हैं हवारा साथ का नाम लेके पैसे भी मेरे ख्याल से बहुत कलेट किये जाते होंगे तो ये सब अगर दिल से उनके काम करते हैं तो आज बाहर होते कि जथेदार जगतार सिंग हवारा हो रहे ने ओफिशली किसी वी और्गनाइजेशन नो अपना रिप्रेजेंटेटिव मन्या कि हाँ तुसी साठी है गवाही करो क्योंकि विदेशा दी तर्ती दे होते वी कई सारी और्गनाइजेशन ने जो कि जथेदार जगतार सिंग हवारा दा ना लाके या फिर उना दा ना वर्थ के जड़ा है गया वड़ी वड़ी स्टेज जान दे उते अलान किता जान दा है वड़े वड़े जड़े ने उना दू लाके कम किता जान दे ने कि ओफिशली जथेदार जगतार सिंग हवारा ह साथ के जितने भी followers हैं, मानने वाले हैं, उनको प्रेम करने वाले लोग, वो एक सच्चे सिंग है, ये मैं गवाई दे सकता हूं कि वो एक सच्चे और मजबूत इनसान की मिसाल जिसे कहा जाता है, वो है, जो बावजूद इतनी परिशानियों के बारे में भी अपने बारे मे कभी कुछ नहीं बोलते हूं, कि मैं ये तकलीज क्योंगे हैं, वकीर साब, वो किते मजूद हैं, उनकी 21 member committee है, उसको contact करना चाहिए सबको, और उसके contact से ही, उनके message भी लेने चाहिए, और उनके लिए यदि कोई कुछ काम करना चाहता है, या उनकी बातों को मानना चाहता ह है, तो असली जो organization है, वो उनकी 21 member committee है, उसके contact करना चाहिए, और उसके बताये हुई रास्ते पे चलना चाहिए, पहली बात तो ये, दूसरी बात ये है, कि पूरी पंत को, उन, जो leaders है, so called, जो उनके नाम पे जूटे आशू बहाते हैं, और बहुत सारे फाइदे उठाते ह पैसे भी खटे करते हैं, तो उनको भी सवाल पूछने चाहिए, उनसे ये पूछना चाहिए, डिटेल्स पूछनी चाहिए, आप लोगों ने आज तक क्या काम किया, आप लोग सब इतनी बड़ी-बड़ी facilities का फाइदा उठा रहे हो, आप लोग कहां से कहां पहुँच नाम लेके कितने लीडर्स थे, जो कहां थे और कहां पहुच गया, तो उनकी भी एक इंक्वाइरी, जो हमारा अपन्थ है, उसके लोगों को करनी चाहिए, शिक समाज के लोगों को करनी चाहिए, और वकील साब, ऑफिशली में तो जाना चाहिए, जी, ओफिशली में तो ज कोईंट किती है, या फिर ओ सिर्फ जथेदारा हवारा होना ना यूस कर रहे ने, जहां तक मेरी जानकारी है, जो जथेदार हवारा साब ने मुझे बताया है, वो मुझे अपनी 21 मेंबर कमेटी के लिए बताता है, और वो 21 मेंबर की कमेटी जो है, वो पंजाब में करते हैं जो के एके पार, भूसी कर रहे हैं, यह रहा है, के हम सब लोगोğों का फर्स है जो जथेदार कर सौह सेप्यार होना यूसे है, जो जथेदार कि वो इस बात काty का follow up करें। लोगों से जो भी Leaders हैं जो कहते हैं कि हम जतहदार श्वाब के बहुत बड़े मानने वाले हैं। उन से सवाल पूँच में सब से सवाल पचे। हम उनके वकील हैं तो हमने क्या क्या काम किया? जब लोगों को जो भी जत्यदार साहब का नाम लेता है उसको और जो लीडर है खासता और पर अपने आपको लीडर क्लेम करता है तो उससे सवाल पुछे उसको बेशुट भी ब्रॉट टू टास्क कि आपने क्या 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 यह बहुत महत्वपूर बात बहुत वटी जानकरी तु जो कि पंजाब दे विज मजूद है ओही जत्यदार जक्तार सिंग होरा दी अगवाई कर रही है और ओही उना दे जेड़े अलान ने या फिर जेड़ा वी ओ कौम नो जदवी रीप्रेजेंट कर दे हन ता उन्हों उना दे वलो ही सामने आउंद है उस तो अलावा अगर को जत्यदार जक्तार सिंग होरा दे लॉयर ने उन्हाने अज़ एक वड़े खुla से कीते कि किवे सरकार उना नूँ कॉंसीटaresंटियूशन दे दीन ना रख के अनकॉंसीटिशन तूरीके दे नाल उना दे नाल तशद्यदा कर रही है चोवी साल जत्यदार जक्तार सिंग ह अगर अनू ट्रांस्वर उत्थे कर दिता गया तक किन्नू प्राबलम है गी है और किवे खुद आप असी जथेदार जक्तार सिंग हवारा होना दि मदद कर सकते हैं as an individual सानु किसे वी organization दी लोड नी ओवी महमूद पराचा हुरा तो असी जाना दी कोशिश करांगे इस ब्रेक तुमाद ब्रेक तुमाद स्वागता लगतार जथेदार जगतार सिंग हवारा होना दी रिहाई दीकल हो रही है ओना दे लोएर महमूद पराचा भी साटनल मुझोद ने काफी सारे कॉलरी साटनल जोड़े हो इने तुसी भी सानु कॉल कर सकते हूं साथिकाल दी दुसी और ने रहों कून बोल रहे हैं कित्हों बोल रहे हैं oni में सोहन सिंघ घूल दा है की Mr. मेरबनी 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 कोशिश है जी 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 एक जते बंदी होना दी हमायद करूगी तर दूजियां जते बंदियां उदा वरोद कारंगी जी एनी मखालफ़त वदी होई आप स्विच जी नुक्स बड़ा साथी से कौम बेचाएगा या जी आप स्विच एक ता हुंदी जी आज कल हवारा साव बार जी बिल्कुल ते जस्पंजाबी अपनी जिम्मेवारी समझुमेर बानी तो अडि जस्पंजाबी अपनी जिम्मेवारी समझता होया लगातार और ऑन अमुद्यानू लेके ऑंद और आह मुद्धा साभी काउम दिलाही बहत ज़रूरी सीका वडे खुलासी आज खुद प्राचाएं आदे लॉयर वो किते गए कि उना दे ना यूस करके उना वर्थ के जिन डिटी डोनेशन है वोल्ड वाइड कठी किती जान दी है या फिर उना नू कि है जंदे कि इसी उना नू पैगांप पचावांगे असी उना दी रहाई देली कम कर रहे हैं So I think हज़ तक कोई भी ओर्गनाइजेशन जेड़ी है वो सीरियस होके कम नहीं कर रही They are just using the name of जक्तार सिंग हवारा जी और उना नूव वर्त के अपनी दुकान दारी कर रहे ने खुद आप महमूद प्राचा वलो यानि कि उना दे लॉयर वलो कहा गया एक की memory committee जेड़ी है वो officially appoint किती गई है जत्यदार जक्तार सिंग हवारा वलो उस तो अलावा अगर कोई भी आके गल कर दा है तो वो unofficial गल कर रहे है जेकर तुसी जत्यदार जक्तार सिंग हवारा हो रहा दी रहाई चांदेओ ता मैं एक तुनों email ID दे रहे हैं इस email ID दे होते है तुसी अपने जेड़े अपील है गी है जत्यदार जक्तार सिंग हवारा हो रहा दू तुसी कर सक देओ वैसे तुसी CM कैप्टन नमर इंदर सिंग नू लिख सक देओ अपनी email या फिर तुसी CM दिल्ली अर्विंद केजरी वाल नू लिख सक देओ या फिर तुसी जेल सुप्रिणेंड अफ ती हार जेल उन्हान नू लिख सक देओ लेकिन मैं एक email ID तो आड़े आगे जन तक कर रहे हैं आई ए आई मैं चाहांगा कि साथी टीम जड़ी है उन्हों डिस्प्ले करें इस email ID नू ते नाल असी अंडर स्कूल डी एस एल एस एड़ एट जी ओवी डॉट इन साथी टीम थोड़ी देर देविचे नू डिस्प्ले करेगे इस email ID नू तो उसी इस email दे उते एस एंडिविज्वल इस email दोते हैं अपनी एपी लेके पेल सकते हो वकील साथ कुछ एड़ करना चाहूंगे जो दुनिया भर में आज democratic system है constitutional democracies है तो जनता की आवाज जो है जो individuals की आवाज है वो हर जगा वजन रखती है और खास तोर पे जत्तिदार हवारा साथ के क्योंकि जो भी उनके उपर case बचाया वे उसमें भी कोई भी legal evidence है नहीं तो इनके लिए एक free हवारा moment जो है संगत के लोगों को swam start शुरू करना चाहिए ये बहुत अवश्चक बात है तो जो leaders भी है वो भी जब देखेंगे के अब जो है Sikh community या जो जतिदार हवारा साथ के followers है पूरी बुनिया में वो अब बात समच चुके है और वो खुद कड़े हैं तो फिर इन लोगों को भी मजबूर होके मूद दिखाई से काम नहीं असल काम करना पड़े ये बहुत जरूरी बात है कि फ्री हवारा मुमेंट हैस्टेक करके या कैसे भी करके शुरू किया जाए अभी भारत सरकार की नीती है ये जी आज आसी ऑफिशली नी ऑफिशली अनाउंस कर देने है वकील साहब की फ्री सरकारा नो दिखा सकने देखो कि एज जी डी कम्यूनिटी है ये दे वांट हवारा टू फ्री हर कीरत आड जस ब्रोड कास्टिंग डॉट कॉम दे होते है तुसी लिखके साहनों पेज सक दे हो और ए बकाइदा इमेल आइडी दे होते है असी फॉर्वेड करके वकील साहब दे होरा तक पुचावांगे तो अड़ी अपील नो और इस अपील नो सरकारा दे कोल पुचाई जाएगी करना तक पुचाई जाएगी ताकि जड़ा सिक डाय सपोरा अज अमेरिका दी तरती दे होते मजूद है या फिर विश्व दे किसे भी कोण दे विज मजूद है पूरे हो चुके ने जो की उमर काहिदी सजा दे प्रक्रिया नो बार कर देंदी है वकील साफ एककल हूर भी एथे बंडी है कि अगर मैं उन्हादे परिवार ती गल करा ते उन्हादे परिवार हाल फिलाल दे विच आप कौन-कौन है गया और किमें उन्हादी फैमिली अगर उनका दर्द जो एक ही निकल के आता है तो वह माता जी से मिलने का निकल के आता है और कभी भी उन्होंने अपना कोई दर्द मेरे सामने नहीं बयान किया बस वह यह कहते हैं कि मैं अपनी माता जी से अगर मिल पाऊ तो बगजे बड़ी खुशी हो पर सरकार उन्हें इस बात की भी इजासत नहीं दे रही है यह भी बड़े दुख की बात है जो उनकी मिलने के लिए जो एक आम जो प्रिस्जर होगा उसको जो फैसिलिटीज अवेलेबल हैं कि वो इतने लोगों से मिल सकता है वो भी उनको नहीं दी जा रही है तो और वह ट्रैम तो ऐसा हु चीज़ें वो सब खेर कानूनी चीज़ों से उन्हें तंग किया जा रहा है तो एक तो फैमिली के बारे में यह दूसरी चीज मैं जो आपसे बहुत महत्रपून कहने जा रहा हूं कि जद्रदार साहब का सच्चा मेसेज भी जो उनके फॉलोवाज हैं उन तक तब ही यह यह भी नहीं पता लगता है इसलिए भी बहुत महत्रपून हैं कि जो ऑफिशल कमिटी है ताकि सच्चाई भी लोगों के सामने बाहरा सके और जो भारत सरकार है और जो पंजाब सरकार है खास तोर पे और दिल्ली सरकार का तो एक तरीके से देखा जाए तो रोल होना ही नहीं चलिए वगर क्योंकि रोल इसलिए है कि उन्हें गहर कानुमी तोर से तिहार में रखा गया तो दिल्ली सरकार भी इसके जिम्मेदार है और पंजाब की सरकार तो पूरी तरीके से जिम्मेदार है यह सबसे बड़ी जिम्मेदारी है यह पंजाब सरकार की है जो कैप् इनी सी भी परवार नहीं है तो मुझे बहुत बड़ा हैरानी और परिशानी और दुख है कि कैप्टेन अमरेंदर सिंग के इस ब्रकार के नेता अपने आपको कहना चाहते हैं कि क्या हम कोई रहम की भीक नहीं मांग रहे हैं जत्यदार हवारा साब के लिए क्या कैप्टेन अ साथ न्याय हो रहा है या अन्याय हो रहा है यह खुद अमरेंदर सिंग साहब की जिम्मेदारी नहीं है तेकिन उसकी वज़ा यह है कि हम लोग जो है कमुनिटी के लोग कुछ गलत लीडरों को उनका नुमाइंदा समझ के उनी की बातों पर विश्वास करते आ रहे हैं हमे जो कमुनिटी के लोगों को सीधा अमरिंदर सिंग साहब से बात करनी चाहिए अरविंद केजरिवाल साहब से बात करनी चाहिए अमित शाह साहब से बात करनी चाहिए प्रदान मंतरी से बात करनी चाहिए नरेंदर मोदी जी से परफार साथ को परफार की लोगों की तरह परणाबर की ट्रीट्मेंट क्यों नहीं मिल रही है। परफार साथ क्यों नहीं मिल रही है। झाल